Pet vet town में दोस्तों आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम जानने वाले हैं Nurokind-Plus Vet के बारे में। दोस्तों Nurokind-Plus Vet Syrup है, पशुओं में कब दे सकते हैं, पशुओं में क्या फ़ायदे करती है, कौन सी बीमारी में अपन दे सकते हैं, इसकी डोज क्या रहती है, तो दोस्तों इन सभी बातों के बारे में अपन चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबाएँ। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों Nurokind-Plus Vet Syrup है, ये मैनकाइंड कंपनी की आती है और जहाँ तक इसके कंपोजिशन की बात करते हैं तो इसके अंदर मेकोबालामिन है, विटामिन्स है और मिनरल्स इसके अंदर डाले गए हैं, जो दोस्तों प्रचुर मात्रा में और अच्छी बैलेंसिंग मात्रा में इसमें डाले गए हैं, जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है। अब दोस्तों बात करते हैं Nurokind-Plus Vet Syrup है, पशुओं में कब दे सकते हैं। गाय है, भैंस है, भेड़ है, बकरी है, घोड़ा, ऊँट, लगभग सभी एनिमल्स को अपन दोस्तों दे सकते हैं। दोस्तों अगर पशु वीक हो जाता है, पशु काफ़ी कमज़ोर है और लंबे टाइम से काफ़ी कमज़ोर है, तो दोस्तों वहाँ पे अपन दे सकते हैं। पशु लंगड़ा कर चल रहा हो, लेमनेस की समस्या है, पशु को उठने बैठने में परेशानी हो, कई बार पशु को डाउनर काउ सिंड्रोम हो जाता है, तो वहाँ पे पशु या गाय या भैंस है वो उसको उठने में परेशानी होती है, पशु उठ ही नहीं पाता है, तो दोस्तों उस कंडीशन में अपन दे सकते हैं। और दोस्तों पशु को नर्वाइकल डिजीज़ हो गई है, नर्वाइकल बीमारी हो गई है किसी तरह से, तो दोस्तों वहाँ पे पशुओं को सपोर्टिंग थेरेपी के तौर पर इसको पिलाया जा सकता है। और दोस्तों पशुओं को फिट्स आते हों, पशु को दौरे आते हों, पशु का शरीर कम कंपाता हो, तो दोस्तों वहाँ पे अपन इसको दे सकते हैं। और दोस्तों पशुओं को लकवा मार जाता है, अगर पशु में लकवे की समस्या हो जाती है तो भी अपन दोस्तों दे सकते हैं। और दोस्तों लंबी बीमारी के कारण पशु कमज़ोर है और लंबी बीमारी के कारण पशु बैठा हुआ है, तो दोस्तों वहाँ पे अपन दे सकते हैं। एनीमिया है, पशुओं में खून की कमी आ गई है, पशु एनीमिक हो गया है, गाय है, भैंस है, भेड़ बकरी अगर एनीमिक हो जाता है एनिमल दोस्तों वहाँ पे भी अपन दे सकते हैं। दोस्तों प्रेगनेंसी के दौरान भी इसको दिया जा सकता है, प्रेगनेंसी से पहले कुछ ऐसी दिक्कत आ जाती है तो वहाँ पे अपन इसको दे सकते हैं और प्रेगनेंसी के बाद भी अपन दोस्तों दे सकते हैं, बच्चा डिलीवर करने के बाद। और दोस्तों जो डेयरी काऊ है, दुधारू एनिमल है, उनको भी अपन दोस्तों दे सकते हैं, उनमें भी कोई दिक्कत नहीं आती है। और दोस्तों पशुओं का जो पेट है उनका रूमन अपसेट हो जाता है तो भी अपन दोस्त, दोस्तों इसको दे सकते हैं। खाना पीना पशु कम करता है, कमज़ोर हो जाता है, विटामिन बी सिक्स की डेफिशिएंसी हो जाती है दोस्तों, तो भी इसको दोस्तों पिलाया जा सकता है। तो दोस्तों Nurokind-Plus Vet Syrup है, पशु में किसी भी प्रकार की कमजोरी है, पशु को उठने बैठने में परेशानी है, नर्वाइकल डिजीज़ हो गई है, लेमनेस हो गई है, पशु को दौरे पड़ते हों, डाउनर काउ सिंड्रोम है, प्रेग्नेंट पशु है, दुधारू पशु है और दोस्तों खाना पीना कम कर रहा हो, तो दोस्तों वहाँ पे अपन Nurokind-Plus Vet Syrup का अपन उपयोग कर सकते हैं, बहुत ही अच्छे रिजल्ट है। अब दोस्तों बात करते हैं इसकी डोज़ की। दोस्तों Nurokind-Plus Vet Syrup है, पशुओं को ओरली पिलाना होता है, चाहे अपन दाने बांटे में दे सकते हैं या अपन डायरेक्ट भी इसको जो पिला सकते हैं। दोस्तों इसकी जहाँ तक डोज़ की बात करते हैं तो अगर लार्ज एनिमल है वहाँ पे अपन सौ एम एल डेली देंगे। गाय गाय है, भैंस है, घोड़ा है, ऊँट है, तो उनको अपन सौ एम एल डेली के हिसाब से देंगे। और अगर जो मीडियम साइज़ के एनिमल है तो वहाँ पे दोस्तों अपन पचास एमएल देंगे और भेड़ बकरियाँ हैं, छोटे काफ है, वहाँ पे अपन बीस एमएल डेली अपन दोस्तों इसको देंगे। दोस्तों अगर न्यूरोकाइंड प्लस वेट के विड्रॉल पीरियड की बात करते हैं तो दूध में जो इसका असर है वो सात दिन तक रहता है और मांस में पशुओं के मीट में जो असर रहता है वो अट्ठाईस दिन तक रहता है। दोस्तों न्यूरोकाइंड प्लस वेट सिरप है, बहुत ही अच्छी सिरप है। और दोस्तों जो लंबे टाइम से पशु बीमार है, क्रोनिक इलनेस है, तो वहाँ पे दोस्तों रिकवरी के लिए भी इसके जो रिजल्ट जो अच्छे देखे गए हैं तो अपन वहाँ पे भी दोस्तों दिला सकते हैं। दोस्तों कभी-कभी पशुपालक भाइयों की शिकायत रहती है कि हमें सर इसके रिजल्ट नहीं मिले, हमने काफ़ी इसको यूज़ किया है। तो दोस्तों इसको कम से कम बीस दिन से लेके एक महीना या दो महीने तक लगातार देना पड़ता है, तब जाके इसके रिजल्ट मिलते हैं। और दोस्तों दूसरी बात ये, हर मेडिसिन हर एनिमल के लिए परफेक्ट नहीं होती है, आप इस बात को भी आप ध्यान रखें। और दोस्तों इसको अपन लंबे टाइम तक दिलाएंगे तभी अपने को इसके बेहतर रिजल्ट मिलेंगे, ऐसे नहीं कि अपन दस दिन दिला के इसको छोड़ रहे हैं तो वहाँ पे अपने को रिजल्ट बहुत कम देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। धन्यवाद।